Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज की वीडियो में हम आपको चार से पाँच साल के बच्चे के लिए प्लाजो बनाकर दिखाएंगे जो खुला प्लाजो बनता है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको कटिंग और स्टिचिंग दोनों एक साथ में बताएंगे, तो आप हमारी वीडियो को पूरा देखना, बीच में हमारी वीडियो को स्किप मत करना। बीच में अगर वीडियो को स्किप कर देंगे तो आपको फुल वीडियो देखने को नहीं मिलेगी और ना ही उसमें कुछ समझ में आएगा। तो हमने स्टेप बाय स्टेप बहुत अच्छे तरीके से हमने चार से पाँच साल के बच्चे के लिए फुल प्लाजो बनाकर दिखाया है। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना और साथ में बेल आइकन बटन को भी जरूर दबाएं, जिससे आपको हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके, क्योंकि बहुत ही यूजफुल हमारी सभी वीडियो होती है तो आपके बहुत ही काम आएगी। तो फ्रेंड्स, हमारी वीडियो को एंड तक देखना, अच्छी लगे तो लाइक कर देना, अपने फ्रेंड के साथ हमारी वीडियो को शेयर करना। अब हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं और चलते हैं उसकी कटिंग और स्टिचिंग करने। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम चार से पाँच साल के बच्चे का ये प्लाजो कट करेंगे जो हमारा नीचे से ओपन साइड होगा, ओपन होगा यानी। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर मैंने कपड़े की लेंथ और चौड़ाई बता देती हूँ, इसकी लेंथ और विड्थ बता देती हूँ। यहाँ पर जो कपड़े की पूरी लेंथ रखी है मैंने पच्चीस इंच रखी है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने कपड़े की जो लेंथ रखी है ये मैंने पच्चीस इंच रखी है। और जो यहाँ से हमारा देखिए ऐसे कपड़ा जो खुलने के बाद है, यहाँ से हमारा जो कपड़ा खुलने के बाद है, देखिए यहाँ पर टेन इंच है, तो कपड़ा ये हमारा फोर फोल्ड है यानी ऐसे डबल है। देखिए इस तरह हमारा ये ट्वेंटी इंच रखी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने ये टू पीस लेने हैं, तो ये टू पीस हैं हमारे। तो यहाँ पर मैंने इसको फोर फोल्ड कर दिया, ये हमारे फोर फोल्ड हैं। देखिए फ्रेंड्स, ऊपर से हम डेढ़ इंच इसकी इलास्टिक का लेंगे, तो डेढ़ इंच पर हम यहाँ पर मार्क लगा लेंगे इलास्टिक के लिए। और अब हम नीचे से इसका आसन निकालेंगे। पहले फ्रेंड्स आपने ध्यान देना है कि इलास्टिक का निकालने के बाद ही हमारा आसन का नाप होता है। तो यहाँ पर हम इसका आसन लेंगे, इसका आसन लेंगे नौ इंच। तो नौ इंच हम इसका आसन लेंगे। और यहाँ से आसन की जो बीच में से हमारी जो अंदर की साइड वो होगी ना मार्जिन, यहाँ पर हमने टू इंच लेना है ऐसे। तो यहाँ पर हमारा देखिए प्रॉपर बंद है, यहाँ से ओपन साइड है, तो जहाँ से ओपन साइड है ना यहाँ से हमारा निशान लगेगा। तो नाइन इंच हमारा इसमें आसन आएगा। तो देखिए हमने ये आसन का निशान लगा लिया है टू इंच।
यहाँ से भी टू इंच। तो फ्रेंड्स यहाँ से हम इसकी ऐसे गोलाई करेंगे, ज़्यादा गहराई से गोलाई नहीं करनी है हमने, इसकी इतनी ही यहाँ पर ऐसे गोलाई करनी है। देखिए इस तरह। और जो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारी जो मोहरी का निशान होगा, हम प्रॉपर इतना ही मोहरी का, हमारी टेन इंच मोहरी तो इतनी ही रखेंगे। तो हम यहाँ पर सीधा इस तरह से निशान लगा लेंगे पूरा। हमने इसकी कोई कटिंग नहीं करनी है, बिल्कुल हमने इतनी ही इसकी मोहरी रखनी है। तो फ्रेंड्स नीचे से फोल्ड करने के लिए हम यहाँ पर एक इंच से थोड़ा ज़्यादा मार्जिन ले लेंगे नीचे फोल्ड करने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स ये हमारे निशान लग गए, ऊपर लास्टिक के लिए, ये आसन का और नीचे मोहरी के लिए। तो फ्रेंड्स सिर्फ हमारी इसकी एक ही कटिंग होगी, ये आसन वाली हमारी यही इसकी कटिंग होगी। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से हमारा एक पार्ट इसमें जुड़ा हुआ था, उसको भी हम यहाँ पर अलग निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये हमारी प्लाजो की है कटिंग हो गई है, सिर्फ हमारी यही कटिंग थी। देखिए इस तरह ये हमारा इस तरह आएगा, देखिए इस तरह। तो फ्रेंड्स अब हम इसकी आपको स्टिचिंग बताते हैं, क्योंकि साथ के साथ में हम इसकी स्टिचिंग आपके साथ शेयर करेंगे। तो हम अब हम इसकी स्टिचिंग करते हैं और चलते हैं मशीन की तरफ। कि फ्रेंड्स अब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए ये हमारी उल्टी तरफ हमने इसकी कटिंग की थी। तो देखिए ये हमारी सीधी साइड और उल्टी तरफ हमने इसकी कटिंग की थी। सबसे पहले हम इसके आसन स्टिच करेंगे, ये भी हम आसन स्टिच कर लेंगे। मैंने इसके आसन स्टिच ऐसे कर लिए हैं। अब हमने इसके नीचे जो मोहरी का निशान लगाया था ना, वो स्टिच करेंगे। ये भी हम दूसरी वाली भी इसी तरह से स्टिच कर लेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, दोनों हमने नीचे की मोहरी है इसको स्टिच कर लिया है। अब हम इसको जो नीचे से फोल्ड कर लेंगे तो हमारा ये ओपन खुला यानी खुला प्लाजो था, तो हम इसको कोई मापेंगे नहीं इसकी, तो हम इसी तरह इसकी स्टिच करेंगे इसको। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने इसकी ऐसे देखिए सिलाइयाँ लगा दी हैं। तो फ्रेंड्स अभी बाकी हमारा इसका लास्टिक का काम, तो मैं इसकी ऐसे लास्टिक के लिए इसको ऐसे फोल्ड कर दूंगी कपड़े को। इसको ऊपर से ऐसे फोल्ड कर दिया है। अब हम इसमें लास्टिक डालेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम जो लास्टिक लेंगे ये नाइनटीन इंच की लेंगे। तो लास्टिक हम सेफ्टी पिन से डालेंगे। तो यहाँ पर हम इन दोनों लास्टिक को ऐसे पकड़कर इस पर तीन चार सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें लास्टिक डाल दी है हमने और जो ओपन जगह थी उस पर सिलाई लगा दी है। देखिए अब हम इसको ऐसे सीधा कर देंगे, दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने इसको ऐसे सीधा कर दिया है और देखिए यहाँ से हमारा बिल्कुल ये हमने चौड़ा प्लाजो बनाया है ना, तो हमने इसकी कोई भी फिटिंग नहीं करनी है। तो फ्रेंड्स देखिए, ये हमारा चार से पाँच साल के बच्चे के लिए हमने ये प्लाजो बनाया है। तो फ्रेंड्स आपको हमारा ये प्लाजो कैसा लगा? तो फ्रेंड्स देखिए, ये बहुत ही ईजी है इसकी स्टिचिंग करना, बिल्कुल कुछ ही मिनटों में ये बनकर तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको हमारी इसकी स्टिचिंग? तो फ्रेंड्स आपको हमारी प्लाजो की कटिंग और स्टिचिंग कैसी लगी? अगर आपको भी आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए थे तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो फ्रेंड्स मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.